हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो दोस्तों आज हम बनाने वाले हैं मटर आलू की सब्ज़ी। तो तेल गरम हमने कर लिया है, जीरे की तड़का हम अभी लगा दिया है इसमें, और अभी आगे का भी आपको दिखाते हैं आगे क्या करना है हमें। और ये जो रेसिपी है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होने वाला है, तो वीडियो पूरा देखना, तभी आप समझ पाएंगे और आप अपने घर पे इस तरीके से बना पाएंगे। तो अभी इसको थोड़ी देर के लिए हम फ्राई होने के लिए रखते हैं। जीरा फ्राई हो चुका है अच्छी तरीके से। अभी हम इसमें प्याज फ्राई कर लेंगे। तो देखिए प्याज हमने छोटे-छोटे पीस में काट लिया है और अभी इसको भी हम कुछ टाइम के लिए फ्राई करने के लिए रखेंगे। काफ़ी टाइम हो चुका है, अभी हमारा प्याज अच्छी तरीके से फ्राई हो गया है और अब हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। अब थोड़ा सा इसको मिक्स कर लेना है और कुछ टाइम के लिए हमें इसको भी फ्राई करना है। कुछ टाइम फ्राई करने के बाद टमाटर अच्छी तरीके से फ्राई हो गया है और अभी जो है हम इसमें नमक ऐड करेंगे। तो नमक आप स्वाद अनुसार ऐड कर सकते हैं, जितना आप खाते हैं उतना ही आपको ऐड करना है। उसके बाद थोड़ा सा इसको मिक्स कर लेना है और फिर कुछ टाइम तक इसको भी हम फ्राई करते रहेंगे।
काफ़ी टाइम हो चुका है तो अभी जो है हम इसमें मसाला ऐड कर रहे हैं। तो मसाले में आप देख सकते हैं हल्दी, नमक, धनिया, लाल मिर्च पाउडर और जीरा पाउडर ऐड है इसमें। तो ये सारी चीज़ें हमने इसमें ऐड कर लिया है। अभी को इसको थोड़ा सा मिक्स करके कुछ टाइम के लिए हमें इसको अच्छी तरीके से फ्राई कर लेना है, क्योंकि मसाला हम जितनी अच्छी तरीके से फ्राई करेंगे उतना ही हमारा सब्ज़ी जो है टेस्टी बनेगा। तो मसाले को अच्छी तरीके से फ्राई कर लेना है। तो अभी हम इसमें हल्की सी पानी ऐड कर लेंगे जिससे कि हमारा मसाला सूख ना जाए, क्योंकि हमें अभी कुछ टाइम और इसको फ्राई करना है, इसलिए हमने थोड़ा सा पानी ऐड कर लिया है। मसाला भी हमारा तैयार हो चुका है। अब जो है हम इसमें फ्राई करा हुआ आलू ऐड करेंगे। तो आलू देखिए हमने पहले ही फ्राई कर लिया था। अब आलू इसमें ऐड करेंगे, उसके बाद थोड़ा सा इसको फिर से मिक्स कर लेंगे और फिर कुछ टाइम के लिए इसको भी फ्राई करते रहेंगे। काफ़ी टाइम हो चुका है फ्राई करते हुए, तो अभी हम इसमें मटर ऐड कर लेंगे। हरी मटर देखिए हमने इसमें ऐड कर लिया है। अब इसको हम दोबारा से फिर से मिक्स करेंगे और कुछ टाइम के लिए इसको दोबारा से हमें फ्राई कर लेना है। तो अभी हम इसमें पानी ऐड कर रहे हैं। अगर आपको सूखा सब्ज़ी बनाना है तो पानी आपको कम ऐड करना है, और अगर आपको तरी वाला सब्ज़ी बनाना है तो पानी थोड़ा सा ज़्यादा ऐड करना है। हमने सिर्फ एक कटोरी पानी इसमें ऐड करा है क्योंकि हमें सूखा सब्ज़ी बनाना है।
अभी हमें पाँच मिनट के करीब इसको ढक के पका लेना है। पाँच मिनट पूरे हो गए, अब हम ढक्कन निकाल रहे हैं इसके। तो देखिए ढक्कन निकालने के बाद हमारा जो सब्ज़ी है अच्छी तरीके से पक चुका है। अभी इसमें हल्का हल्का पानी रह गया है। कुछ टाइम हम और पकाएँगे ऐसे ढक्कन निकाल के तो ये भी पानी सूख जाएगा। दो मिनट में हमारा सब्ज़ी बन के रेडी हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं अभी से जो है हमारा सब्ज़ी कितना अच्छा लग रहा है दिखने में और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होने वाला है। तो आप भी ट्राई करिए और अपने घर पे बना के खाइए इसी तरीके से। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो आप वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पे अगर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन कॉल पे सेट कर देना, जिससे कि हमारे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन भी आपको मिलता रहे। तो देखिए हमारा सब्ज़ी कुछ इस तरीके से बनके तैयार हुआ है और ये देखने में देखिए कितना अच्छा लग रहा है। तो ऐसे करके आप भी अपने घर पे बना सकते हैं और नए नए रेसिपी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि ऐसे मज़ेदार वीडियो हम लाते रहते हैं। तो thank you दोस्तों वीडियो देखने के लिए, मिलते हैं फिर ऐसे ही एक नेक्स्ट वीडियो पे।